हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त होंगे। और आप सबसे एक बार बोलूंगा बेटा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही बड़ी जानकारी आप लोगों के सामने साझा करने आया हूं। रात किसी टाइम ये नोटिस आया और सुबह सुबह मैं आपके सामने हाजिर हूं। और बच्चे, हो सकता है आपको इधर उधर सोर्सेज से पता भी चल गई हो, नहीं पता चली है तो भी अच्छी बात है, पता चल गई है तो भी अच्छी बात है, कुछ नया ही बता करके जाऊंगा। तो कुल मिलाकर के बच्चों, SSC GD के लिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं 2022 में, मैं तो समझता हूं उनसे लकी आदमी कोई नहीं हो सकता भाई। ठीक है, पिछली बार भी पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पद थे, पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पद थे, और बच्चा हर जगह से सेलेक्ट है, हर गांव-गांव से सेलेक्ट है। और आपको भी पता है उनकी सफलता में rojgar_with_ankit का क्या योगदान है। जो भी सेलेक्ट हुआ हो आपके आसपास, एक बार पूछ करके देख लेना, आरडब्ल्यूए का योगदान आपको उनमें मिल जाएगा। और मैं आपसे गारंटी लेता हूं बच्चों, और एक टाइम वो याद करिए, एक समय को वो याद करिए, एक मिनट के लिए अपनी आंख बंद करके 10 सेकंड के लिए जरा सोचिए कि जब आप ये टेस्ट दे रहे होंगे और टेस्ट दे करके जब आप पास हो जाओगे, और उस टाइम आंखें बंद रखना, उस टाइम पर आप कोई फिजिकल की कॉल आ रही होगी तो बच्चे लोग चिंतित होते हैं कि फिजिकल कैसे करेंगे, क्या करेंगे। तो बच्चों, पिछली बार भी कराया था और इस टाइम पर भी कराऊंगा। मैं उन सभी बच्चों को कराऊंगा फिजिकल की भी तैयारी। फिजिकल के लिए जरूर आपको बुलाऊंगा और आपकी कमियां बताऊंगा कि कर लीजिए, क्योंकि पिछली बार जब मैंने बुलाया था तो बहुत सारे बच्चों पर जो सोच रहे थे मैं दौड़ पूरी कर दूंगा, पूरे पूरे चक्कर नहीं लगे। एक बच्चा था कि 35 मिनट में उसने चौबीस, अ, 24 मिनट की रेस 35 मिनट में मारी, 5 किलोमीटर पर मारी। मैं समझ गया मार देगा फिजिकल, बट उस बच्चे को भी समझ में आ गया कि मुझसे फिजिकल नहीं होगा अगर मैं ऐसा ही करता रहा तो। उस बच्चे ने बच्चों इतनी मेहनत की, कोई एकेडमी ज्वाइन की या कुछ किया, पर उसको ये समझ में आ गया उस ट्रायल में आने से कि मैं अगर ऐसे ही दौड़ता रहा फिजिकल नहीं होगा। आप यकीन मानना बच्चों, वो उस फंक्शन में आया था और वो कह रहा था सर आपके ट्रायल में मैंने 35 मिनट में रेस मारी थी, जो 24 करना था, एक एक मिनट घटाना बहुत बड़ी बात है, एक एक सेकंड मुश्किल है, उसने एक एक मिनट की बात कर रहा हूं मैं, वो घटाना तो बहुत ही मुश्किल है। और आप यकीन मानना बच्चों, उस बच्चे ने 17 मिनट में रेस मारी थी 5 किलोमीटर। सोचो, जस्ट आधे से भी कम टाइम कर दिया उसने अपना। तो वो तक भी मैं आपके साथ रहूंगा, इसकी बिल्कुल भी चिंता मत करना। आप एक बार रिटर्न तो निकाल करके आओ, आपको फिजिकल के लिए हम तैयार खड़े मिलेंगे बच्चों। ठीक है, आपकी कमियां बताने के लिए, आप क्या कर रहे हैं ये बताने के लिए। तो आज जो मैं खुशखबरी लेकर के आया हूं, आता हूं उस पर। कितनी वैकेंसी थी रे तुम्हारी? 24,000 ही ना, तो 24,000 छोड़ दो बच्चों, लगभग जस्ट डबल। हम तो सोच रहे थे पांच या छह हजार, दस हजार, आठ हजार बढ़ सकती हैं, पर क्या इक्कीस हजार वैकेंसीज भी बढ़ सकती हैं? ऑलमोस्ट डबल कर दी हैं, क्या ऐसा भी हो सकता था? ये बच्चों मुझे तो अंदेशा था, मैं आपको बता सकता हूं। चौदह अक्टूबर को मैंने एक वीडियो बनाया था, आज भी जाकर के देख लेना, जिसमें मैंने बोला था कि आपके डाउट्स के जवाब दूंगा। आरटीआई लगाई है, इस बात को भी बताया था। और बच्चों मैंने उसमें बोला था कि मेरे जो अपने साथीगण हैं वो कह रहे हैं अभी कुछ डिपार्टमेंट ने अपनी वैकेंसी पोर्टल पे अपडेट नहीं की है पूर्णतः, ये पुराना अपडेट है, इस वजह से चौबीस छह सौ पांच आ रही हैं वैकेंसीज, ये बढ़ेंगी, सौ प्रतिशत बढ़ेंगी। मैंने उस दिन आके आपको बोल दिया था, ठीक है। लेकिन इतनी श्योरिटी से कैसे बता दूं, क्योंकि मैं तो एसएससी हेड ऑफिस में चेयरमैन बैठा नहीं हूं कि मैं यही कह दूं नहीं बढ़ेंगी, हर बार कह दूं, नहीं कह सकता जब तक मैं वहां खुद नहीं हूं, है ना बच्चों। चलिए तो आगे बात करता हूं बच्चों, ये थी आपकी पहले वैकेंसीज, यानी चौबीस हजार तीन सौ उनहत्तर वैकेंसीज ये थी बच्चों। और आप ये यहां देख रहे थे सीआईएसएफ की मात्र सौ वैकेंसी को देख करके बच्चे ये सोच रहे थे कि सर अब कहते हो सीआईएसएफ तो मिलनी ही नहीं है। बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि सीआईएसएफ, और इस बार भी मैं बताऊं सम्मान समारोह में जो बच्चे आए सबसे बड़ा बैच सीआईएसएफ का था, सबसे ज्यादा बच्चे सीआईएसएफ के आए थे, क्योंकि वो खुशी बहुत होते हैं। लेकिन अगर आपको फौज वाला जुनून चाहिए तो असम राइफल में वो मिलता है, बिल्कुल आर्मी वाला जुनून, ठीक है। हर जगह अगर आपको बिल्कुल वर्दी वर्दी सब कुछ ऐसा ही चाहिए आर्मी जैसा, तो वो असम राइफल है। तो असम राइफल आपकी आर्मी है, ये मान के चलिए, ठीक है। और हर लड़ाई में वो आगे रहती है। यहां देखिए बच्चे, ये कॉरिजेंडम रात आया है, ये कॉरिजेंडम रात आया है एसएससी की ऑफिशियल साइट पर, अभी भी अवेलेबल है। पच्चीस ग्यारह कॉरिजेंडम मतलब सुधार, वैकेंसीज का सुधार, पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस, आज कितने तारीख है भाई? छब्बीस। तो पच्चीस की रात को ये डला है, ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक भी एसएससी हेड ऑफिस में काम होता है, ठीक है। तो वो ये तब डाला गया है। और बच्चा बीएसएफ के जो पद दस हजार थे वो बढ़ा के बीस हजार कर दिए, सीआईएसएफ के जो पद मात्र सौ थे वो उनसठ सौ चौदह कर दिए। पिछली बार तो पच्चीस हजार में सीआईएसएफ तीन साढ़े तीन हजार था, और तब भी सबसे बड़ा बैच आया है rojgar_with_ankit का इस बार सम्मान समारोह में सीआईएसएफ के बच्चे बहुत ज्यादा थे। और इस बार तो आप लठ गाड़ दोगे बच्चों, झंडे गड़ जाएंगे आपके। सीआईएसएफ पांच हजार नौ सौ चौदह, यार कमाल हो गया। और मैंने जो आपको चॉइस का प्रेफरेंस बताया उसी क्रम में भरी है ना, कोई नुकसान नहीं होगा आपको, ना कोई फायदा, ना उसको चेंज करने की सोचना, आपको जो मिलनी है वो अभी भी मिलेगी, ठीक है। और आप देखिए बीएसएफ में तो बेटा कभी इतने पद आए ही नहीं है जितने बीस हजार इस बार आए हैं, ठीक है। सीआरपीएफ की उम्मीद थी कि उनतीस हजार पद होंगे, क्योंकि उनतीस हजार या खाली है, पर बच्चों सीआरपीएफ की गृह मंत्रालय भर्ती करना नहीं चाह रहा ज्यादा, वो ग्यारह हजार एक सौ उनहत्तर पे ही रोक दिया है, वरना तो ये सोलह सत्रह हजार और बढ़ जाते अगर सीआईएसएफ की पूरी स्ट्रेंथ कर देते, इकसठ हजार वैकेंसीज हो जाती पैंतालीस की, ठीक है। पर पहले भी सीआरपीएफ के नवासी सौ ग्यारह थे, फिर भी इसने इसको भी बढ़ाया दो ढाई हजार तो, ठीक है बच्चों। आगे एसएसबी के देखिए इक्कीस सौ सड़सठ, जो पिछली वाली में कितने थे बारह सौ चौरासी, जब नोटिफिकेशन आया था तब बारह सौ चौरासी थे। अब देखिए आईटीबीपी ये हो गया सत्रह सौ सतासी, इसमें खास नहीं बढ़े हैं क्योंकि जब नोटिफिकेशन आया था तब भी सोलह सौ तेरह थे, अब सत्रह सौ सतासी हो गए हैं। असम राइफल इसमें इकतीस सौ तिरपन, जब नोटिफिकेशन आया था तो करीब सोलह सौ पद थे, सोलह सौ सत्तानवे, जस्ट डबल हो गया असम राइफल के। और एसएसएफ के देखिए बच्चे पहले 103 पद थे, क्या इसको भी बढ़ा दिया? जी हाँ, एक सौ चौवन, इसमें बहुत ज्यादा आती नहीं है बच्चों, एक सौ चौवन ठीक है, अगर जिसको मिलनी है अभी भी मिलेगी, ठीक है बच्चों। आगे बात करते हैं एनसीबी की, तो ये पहले एक सौ चौसठ थे, ये भी बढ़ाकर 11 पद बढ़ाकर एक सौ पिछहत्तर कर दिए। कुल मिलाकर के आपकी वैकेंसीज पैंतालीस हजार दो सौ चौरासी हो चुकी हैं बच्चों। अब आपका एक सीट तो यार पक्की होनी चाहिए, अगर नहीं हुई तो समझ जाओ बच्चों कि यार फिर आप अगले दो चार साल और नौकरी नहीं लगने वाले, और दो चार साल नहीं लगने वाले तो समझ जाना कि भैया फिर आप बेरोजगार रहने वाले हो। बच्चों ऐसे ऐसे बच्चे SSC GD में लगे हैं पिछली बार, जिनके पिताजी, बच्चों का कल कॉल आया, जिनके पिताजी फलों की रेड़ी लगाते हैं, उसको, उसको चाट बेचने के, क्योंकि फल खरीदने के पैसे नहीं है कि फलों को बेच सके, फलों की चाट बना बना के बेचते हैं। कल उनका फोन आया था, आंखें नम हो गई थी बच्चों। और सोच के देखिए उस घर में से जो बता रहे थे रो रो कर कि 20 से 25 रुपए की किसी दिन तो इतने ही कमाई हो पाती है कि शाम को पेट भर खाना नहीं मिल पाता है उन पैसों से, और रोज का जितना इतना ही कमा पाते हैं कि शाम को रोटी खा सकें, और कई बार उतने भी नहीं कमा पाते। उस घर से जब एक लाल निकला है, और वो भी सीआईएसएफ लेकर के, पिछली बार की बात बता रहा हूं, छत्तीसगढ़ की ये स्टोरी है, आंखें नम हो गई थी हमारी, लिटरली रोने लगे थे हम जब मैनेजर ने मुझे उनके बारे में बताया। उन्होंने वो कॉल सुनी थी क्योंकि मैं ऑफिस में था अपने, तो मैं नहीं सुन पाया था, वरना मैं खुद बात करता उनसे। तो बच्चों ऐसी ऐसी कंडीशन में जब जॉब देते हैं ना, तो ये जो हम कर रहे हैं, ये जो सारी चीजें कर रहे हैं आप लोगों के लिए या किसी के लिए भी, ये पैसा वैसा यार सब सेकेंडरी चीजें हैं, जरूरत हो सकती है हमारी, इसमें कोई शक नहीं है। ये किसी की भी जरूरतें हो सकती हैं, आपकी भी, आप नौकरी लग रहे हो तो पैसे के लिए, ठीक है, ये जरूरतें हो सकती है। लेकिन जो असली खुशी है ना बच्चों, वो उसी माँ बाप के शब्दों में है जो कह रहे थे बार बार कि आपने हमें इस नरक से निकाल दिया। तो वास्तव में बच्चों, जब सोचे, मैं नमन करता हूं उस माँ बाप को, उन माँ बाप को नमन करता हूं, क्योंकि उन्होंने इस कंडीशन में रहकर भी जवान बेटे से नहीं कमवाया, कहा बेटा तू पढ़ ले, कोई बात नहीं, सौ पचास रुपए की जो भी सेल होगी करके तेरा पेट तो भर देंगे, चाहे खुद भूखे रह जाए। मैं नमन करता हूं उन माँ बाप को इस मंच से। तो बच्चों ये सोचिए आप कितनी बढ़िया स्थिति में यार, कोई कहता हो अपनी स्थितियों को कोसता हो, एक बार सोच करके देख लीजिए, उस बच्चे ने भी तो पढ़ाई की है ना यहीं से, वो भी तो नौकरी लगा है ना बच्चों। तो आपके सामने सिचुएशंस तो बहुत अच्छी हैं, उसके सामने यार कभी लगे ना मैं गंदी सिचुएशन में रह रहा हूं, अपने से नीचे वाले लोगों को देख लिया करो, आपसे भी बहुत बदतर हालत में रहते हैं लोग। आपको लगता है ना मैं ही हूं बस दुनिया में अकेला, सोच लिया करो मेरे पास क्या क्या है, उससे संतुष्टि मिल जाएगी आपको। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास कुछ भी नहीं है फिर भी पढ़ रहे हैं, रोटी भी नहीं है यार। और ऐसे लोगों तक मदद पहुंचती हो तो वास्तव में ही बच्चों दिल यहां से भर जाता है और फिर लगता है कि यार इससे बेहतर काम नहीं हो सकता जो हम कर रहे हैं। और SSC GD की बच्चों, मैंने पहले भी बोला है, गरीब बच्चों की नौकरी है, वास्तव में उन लोगों को लगाती है जहां पर, क्योंकि इसको और लोग तो ये सोचते हैं यार इतनी मेहनत कौन करेगा, अमीर लोग ही तो बात सोचेगा इतनी मेहनत कौन करेगा, गरीब क्या सोचेगा यार मुझे पैसे की जरूरत है, कहीं भी मिल जाए सरकारी नौकरी, मैं तो कर लूंगा, भाग के जाऊंगा, ठीक है, वर्दी का शौक है बिल्कुल देश के लिए वो भी पूरा करूंगा। और बच्चों कुल मिलाकर के अगर आप ये देखिए, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं, लगातार फोन आ रहे थे कि सर SSC GD का कोर्स अब लेना है, चौबीस हजार मेरा नंबर नहीं आता, पैंतालीस में अब जरूर आ जाए, ऐसा एक कॉन्फिडेंस बच्चों में आ रहा है, सर कोर्स में थोड़ी सी फीस घटा दीजिए। तो बच्चों ankit bhati आपकी ये बात ना सुने, ऐसा हो नहीं सकता था। आपको चिराग बैच से तैयारी करवा रहे हैं और जो बच्चे कर रहे हैं एक बार कमेंट जरूर लिख देना कितने संतुष्ट है आप इस बैच से, कितने बेहतर मेहनत से, क्योंकि यूट्यूब वालों को नहीं पता होता कि हम इसमें कितना मेहनत कर रहे हैं। एक एक बच्चा बेटा, एक एक बच्चा सरकारी नौकरी ले जाएगा अगर वास्तव में ही जैसा पढ़ा रहे जैसा कह रहे ऐसा अगर फॉलो करता चला गया, एक एक बच्चा। तो कमेंट जरूर करके बताना। ये सात सौ निन्यानवे में मिल रहा है बच्चों को कोर्स, पर बहुत सारे बच्चे हैं अगर इसमें थोड़ी बहुत छूट हो जाएगी तो वो अफोर्ड कर पाएंगे, क्योंकि जो शुरू में हमने छूट दी थी उसको मैं जस्ट दो दिन के लिए और खोल रहा हूं, छब्बीस और सत्ताईस, क्योंकि दीपक सर की कल शादी भी है तो तब तक के लिए खोल देता हूं। ये अड़तालीस घंटे के लिए छूट खोल रहा हूं, इसके लिए क्या करना होगा, अड़तालीस घंटे के लिए वही बीस परसेंट छूट जो पहले खोली थी। बेटा इतना ज्यादा नहीं लेते कि हम इसको फिफ्टी कर दें या फोर्टी कर दें, इतना ज्यादा रखते भी नहीं है।
ठीक है, कभी भी कॉस्टिंग। तो आप देखिए बच्चों, यहाँ पर जाएँगे, rojgar_with_ankit app download करोगे, लॉगिन करोगे या रजिस्टर करोगे तो ये आ जाएगा। पेड कोर्स पे क्लिक करोगे चिराग बैच पर, चिराग बैच पर क्लिक किया तो बाई नाव आएगा। बाई नाव में पे ऑनलाइन का ऑप्शन, उससे ऊपर अप्लाई कूपन, उस अप्लाई कूपन में 20 लिख देना, केवल 20। कूपन कोड है 20, कूपन कोड क्या है, केवल 20, इसको लिख देना। अप्लाई करते ही सीधा 20% ऑफ और ये बैच 640 को के रुपए में आपको मिल जाएगा। ठीक है, इतना आप लोगों के लिए कर सकते हैं, यही कर सकता हूं बच्चों। ऐसा मैं उन बच्चों के साथ भी अन्याय नहीं कर सकता जिन्होंने पहले बैच लिया है और वो 20% छूट में। अब मैं 30 दे दूं तो उन बच्चों को भी बुरा लगेगा कि सर हमसे ज्यादा छूट तो यहां मिल गई। ठीक है, तो चलिए, तो ये कुल मिलाकर के बच्चों इसी खुशी में कि जो लोग सोच रहे हैं सर अब तो मैं भी लग जाऊंगा, थोड़ी छूट मेरे लिए भी कर दो, तो कर दिए बच्चों। और मुझे भी पता है कि यार ये 150 रुपए की छूट ना बहुत सारे बच्चों के लिए बहुत मायने रखती है, हमारे लिए हो सकता है कुछ ना रखती हो। ठीक है, नमस्कार, धन्यवाद। और बच्चों आपसे कहूंगा कि अगर आप अब भी आप तैयारी में जोश ना आया हो ना तो बेटा फिर जीना बेकार है आपका, इस जवानी बेकार है। ठीक है, दुगनी वैकेंसीज में मिल गई गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट इलेक्शन पे खड़ी है यार, और मैं कह रहा हूं सबसे तेज होने वाली भर्ती होगी ये, सबसे तेज। आप सोचो 6 महीने के अंदर आपके तन पे वर्दी खड़ी होगी, कैसे लगेगा आपको? 6 महीने के अंदर आप अपने परिवार की गरीबी दूर कर दोगे, कितना मजा आएगा यार, सोच कर को देखो उस टाइम को। ठीक है, चलिए, ओके, बाय बाय, नमस्कार, धन्यवाद।